कंपनी का लोन लेने का तरीका है। यहाँ पे एक फिक्स परसेंटेज, इन तीनों में डिफरेंस क्या है, ये सिक्योर्ड होता है और ये अनसिक्योर्ड रहता है, ठीक है ना। बैंक लोन तो सबको पता है भाई बैंक लोन क्या है। इसके बाद पब्लिक डिपॉजिट क्या होता है, जैसे कि एग्जांपल दूँ मैं तो सहारा, सहारा इंडिया का नाम आपने सुना होगा। बहुत सारी कंपनी क्या करती है, आप मेरे पास पैसे जमा कर दो और हम आपको बैंक से बेहतर रेट पे ब्याज देंगे। तो आपने जो जमा कर दिया तो आप सब हो एक पब्लिक, और एक कंपनी के पास जमा कर दिया तो इसको क्या बोलेंगे, पब्लिक डिपॉजिट बोलेंगे। स्पेशलाइजेशन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, ये वो इंस्टीट्यूशन होता है जो कि कर्जा देने का काम करता है। इसमें काफी सारे नाम है, मैंने स्टार जिस जिस पे बनाए ये सारे इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके अंदर जैसे कुछ नाम है आपका, जैसे कि आईडीबीआई है आपका, आईएफसीआई है, तो ये सारे फाइनेंस, मुथूट फाइनेंस हो गया, ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है। तो इसमें से क्या आएगा, बेसिकली स्टार बनाया, फुल फॉर्म आएगा इसमें से। आईएफसीआई आ गया, फुल फॉर्म क्या है, आईसीआईसीआई आ गया, इसका फुल फॉर्म क्या है, आईडीबीआई आ गया, फुल फॉर्म क्या है, एसएफसीआई आ गया, फुल फॉर्म क्या है। तो इसके फुल फॉर्म अभी हम देख लेंगे, मैंने ज्यादा इसको डिटेल में नहीं लिखा। यहाँ पे क्या सीखना है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन वो इंस्टीट्यूशन होता है जो कि लोन प्रोवाइड करता है और उसमें कौन-कौन से लिस्ट है बस वो हमें एक बार देखना पड़ेगा, ठीक है। तो पहला तो ऑनर फंड क्लियर है, दूसरा कौन सा था हमारा, लॉन्ग टर्म डेप्ट, लंबे समय के लिए लिया जाता है, नॉर्मली ये डिबेंचर बैंक लोन है। बाकी पब्लिक डिपॉजिट स्पेशलाइजेशन, इसे इंपॉर्टेंट इसलिए टिक किया, इसके फुल फॉर्म आपके एग्जाम में पूछे जाएँगे, ठीक है। और यहाँ पे डिबेंचर आपका नॉर्मली आगे भी डिस्कस करेंगे, चैप्टर नंबर टू में डिबेंचर डिटेल में है हमारा। आगे है शॉर्ट टर्म। शॉर्ट टर्म कौन सा होता है हमारा, इसको ध्यान से देखना, बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है, फिर एडीआर जीडीआर फिर हमारा कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगा। शॉर्ट टर्म होता है जो कि हम एक साल से कम के लिए लें, यानी ये वाला पार्ट है, एक साल से कम के लिए कर्जा लें। कौन कौन सा हो सकता है एक साल से कम के लिए कर्जा लिया जा सकता है? हो सकता है हमारा एक तो बैंक के थ्रू, बैंक के थ्रू क्या हो सकता है, बैंक ओवरड्राफ्ट। बैंक ओवरड्राफ्ट आप सबको पता है, जब हमारे अकाउंट में पैसे नहीं होते फिर भी हम पैसे को निकाल लेते हैं तो उसे बोलते हैं बैंक ओवरड्राफ्ट। ये सिर्फ बिजनेसमैन को फैसिलिटी दिया जाता है और इसके लिए हम एक स्पेशल अप्रूवल लेते हैं। मान लो आपने आज दुकान, एक बिजनेस ओपन किया, आपने पचास हजार रुपए बैंक में रख रखा है, आपने चेक काट के दे दिया साठ हजार का, तो आपका चेक बाउंस हो जाएगा। लेकिन आप बैंक मैनेजर से बात करो, सर हमने बिजनेस ओपन किया, हमें ऐसी फैसिलिटी दो कि पचास होते हुए मेरे साठ हजार रुपए का चेक भी निकल जाए, बदले में जो दस हजार एक्स्ट्रा दे रहे हो उसके ब्याज ले लेना। अगर आप मुझसे कांटेक्ट करोगे बैंक मैनेजर से, बैंक मैनेजर फिर क्या बोलेगा, आपको कुछ डॉक्यूमेंट मंगवाएगा, आपके पास कितना स्टॉक होता है दिखाओ, आपका बिजनेस कैसा चल रहा है ये दिखाओ। तो बैंक मैनेजर आपको बोलेगा चलो हम ऐसा कर देंगे, तो आपके अकाउंट में ये स्पेशलिटी हाईलाइट कर देगा। तो आपने पचास हजार का अकाउंट में बैलेंस है और चेक कितने का पास करवा लिया, जो दस हजार जो एक्स्ट्रा निकला ना, इसे बोलते हैं बैंक ओवर ड्राफ्ट। एक है कैश क्रेडिट। कैश क्रेडिट में क्या होता है, आपके अकाउंट में <clears throat> जैसे देखो कैश क्रेडिट को समझते हैं, आपने एसबीआई में एसबीआई में अकाउंट खुलवाया है और मैं करंट अकाउंट की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। टाइप ऑफ अकाउंट हम बैंकिंग चैप्टर में देखेंगे। करंट अकाउंट पता है, जो बिजनेसमैन अकाउंट ओपन करवाते हैं वो कौन सा अकाउंट होता है, करंट अकाउंट। और एसबीआई के बाद दूसरा हमारा जो है, मानते हैं कि एसबीआई से मैंने करंट अकाउंट और इसमें मेरे अकाउंट नंबर है, मान लेते हैं 234 अकाउंट नंबर, लास्ट के डिजिट मैंने बता दिया। मैं बैंक के पास गया और बैंक से मैं बोलता हूं सर मेरा पचास हजार का चेक है और मेरा साठ हजार रुपए निकल जाना चाहिए, ऐसी फैसिलिटी अवेलेबल करवा दो। उसने बोला डन, हो जाएगा। तो आप जो चेक काट के दोगे वो जो इस अकाउंट नंबर का चेक है वही चेक काट के दोगे, तो आपके अकाउंट में पचास हजार बैलेंस है, आपने चेक काटा कितने का, साठ हजार का, आपके अकाउंट का बैलेंस क्या हो जाएगा, माइनस टेन थाउजेंड। ये तो हो गया बैंक ओवरड्राफ्ट। लेकिन कैश क्रेडिट क्या होगा, बैंक वाले बोलेंगे अच्छा आपको ऐसी फैसिलिटी चाहिए एक्स्ट्रा पैसे निकल जाए, कितने तक एक्स्ट्रा आप उम्मीद करते हो बताओ। आपने बोला सर एक लाख रुपए तक निकल जाए, तो बैंक वालों ने एक अकाउंट और ओपन कर दिया आपका, मान लेते हैं 235, नया अकाउंट है ये, न्यू अकाउंट नंबर है, और इसमें एक लाख रुपए डाल दिए बैंक वालों ने। बैंक वालों ने क्या करा, एक लाख डाल दिया। इसका कोई चेकबुक नहीं होगा, इसका कोई एटीएम नहीं होगा, सिर्फ इसका एक इंटरनेट बैंकिंग दे देंगे आपको। आपको अगर मान लो पचास हजार अकाउंट में बैलेंस है, आप साठ हजार निकालना चाहते हो, तो आप एक काम करो दस हजार यहां से पहले यहां ट्रांसफर करो, दस हजार ट्रांसफर करोगे तो यहां ऑटोमेटिक बैलेंस कितना हो गया, पचास था पहले, दस इस अकाउंट से निकाल के कितना हो गया, साठ हो गया, यहां कितने बच गए, नब्बे हजार, और अब साठ का चेक निकल जाएगा आपका। अगर आप ऐसा करोगे ना पचास में ही साठ का काट दोगे तो चेक फिर बाउंस हो जाएगा, भले ही आपके पास पैसा अलग पड़ा हुआ है लेकिन वो तो दूसरे अकाउंट में है ना। आपके अगर पीएनबी में पैसा पड़ा है और आप एसबीआई का चेक काटोगे और एसबीआई में पैसे नहीं तो बाउंस तो होगा ही। तो कैश क्रेडिट क्या होता है, एक अलग अकाउंट खोल के उसमें पैसे डाल दिए जाते हैं जितने की रिक्वायरमेंट है, वो भी आपके एलिजिबिलिटी देख के। उसके बाद आपको लगता है इतना पैसा देना है तो पहले उसमें उसमें शिफ्ट करो, फिर चेक काट दो। लेकिन बैंक ओवरड्राफ्ट क्या है, उसी अकाउंट में फैसिलिटी अवेलेबल है। जैसे एक लाख का लिमिट ले लिया, आप चेक काट दो उसी अकाउंट का अपने आप निकल जाएगा, आपको इधर से उधर शिफ्ट करने की कोई जरूरत नहीं है। बाकी जितना भी एक्स्ट्रा पैसा आप यूज करोगे बैंक वालों का, उस पर आपको ब्याज देना पड़ेगा। तो इन दोनों में डिफरेंस पता चला क्या? काफी लोगों को डिफरेंस ही नहीं पता होता कैश क्रेडिट में और बैंक ओवरड्राफ्ट, दोनों देखो एक ही जैसा है, लेकिन फर्क इसमें, इसमें अकाउंट ओपन होता है, पहले हम पैसे शिफ्ट करते हैं तो इस तरीके से हमारा काम होता है। जितने भी आपने सुना होगा आपका मुद्रा योजना आपने सुना होगा, बैंक में भी गए होंगे तो मुद्रा योजना है आपका, जिसके अंदर छोटे व्यापारी को आपको लोन दिया जाता है। तो लोन आपको पैसे नहीं मिलेंगे, आपका कैश क्रेडिट अकाउंट खोल के डाल दिया जाएगा, फिर इस तरीके से डील होगा। तो शॉर्ट टर्म में देखो सबसे पहले क्या था, बैंक ओवरड्राफ्ट और कैश क्रेडिट, क्लियर हो गया। एक होता है शॉर्ट टर्म लोन, बैंक से गए और बैंक से बोला मुझे आप एक काम करो नौ महीने के लिए कर्जा दे दो और फिर हम अपना बिजनेस को चलाएँगे, एम्प्लॉय वगैरह को सैलरी देना है। तो बैंक वालों ने बोला ठीक है आपको नौ महीने के लिए कर्जा दे देता हूं। इसका एक अलग अकाउंट नंबर दे दिया 236 और इसमें पैसे डले हुए हैं। एक आपको नौ महीने के लिए कर्जा मिला एक लाख रुपए, यहां पैसे डला हुआ है, आप इस पैसे को इस्तेमाल करो या ना करो, इंटरेस्ट तो देना ही पड़ेगा। लेकिन इस वाले में आपको एक लाख दे दिया, आपने दस हजार इस्तेमाल किया तो ब्याज किस पे दोगे? ये फर्क है शॉर्ट टर्म लोन में और कैश क्रेडिट में। तो बेटर कौन सा है हमारा? तो जब भी लोन लेने की कोशिश करो लाइफ के अंदर तो हमेशा कोशिश करो कि हमें कैश क्रेडिट मिल जाए, उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। अगर आप लोन लोगे तो ब्याज चलता रहेगा, यूज करो चाहे मत करो। तो ये तीनों में फर्क है। बैंक ओवरड्राफ्ट आपके अकाउंट से पैसे निकल गया, कैश क्रेडिट दूसरा अकाउंट में पैसे डाल देते हैं लेकिन पूरे पे ब्याज नहीं देना, जितना इस्तेमाल करोगे। शॉर्ट टर्म लोन आपको एक और अकाउंट ओपन कर दिया जाएगा और उसके अंदर पैसे डाल दिए जाएँगे, आप इस्तेमाल करो, पूरे पे ब्याज लगेगा। समझ में आया? Inter corporate deposit ICDS important है ये। ये होता क्या है, मान लेते हैं हम रिलायंस और टाटा, रिलायंस और टाटा दोनों एक अलग अलग कंपनी है। अब रिलायंस को जरूरत है, वो बैंक के पास नहीं गया पैसे लेने, वो टाटा से बोलता है यार तुम्हारे पास पैसा एक्स्ट्रा है तो मुझे दे दो, मेरे से ब्याज ले लेना, लेकिन दो महीने तीन महीने के लिए चाहिए या छह महीने के लिए चाहिए या जब चाहिए होगा तब दे दूँगा मैं आपको, आप एक दिन पहले बता देना मुझे। तो रिलायंस एक कंपनी है और ये एक दूसरी कंपनी है। इस कंपनी ने अगर इससे उधार लिया तो इसे बोलते हैं इंटर। इंटर का मतलब होता है दूसरे में। तो एक कंपनी दूसरे कंपनी, कॉर्पोरेट का मतलब होता है जितने भी लिमिटेड कंपनी है ना या प्राइवेट लिमिटेड, इसको कॉर्पोरेट बोला जाता है जो कंपनी होता है। तो इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट, तो इसने क्या करा, रिलायंस ने डिपॉजिट ले लिया। किससे डिपॉजिट ले लिया? टाटा से। तो इसे बोलते हैं इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट। तो इसके ऊपर कर्जा है, इसको पैसे की जरूरत थी, पैसा इसने इंतजाम कर लिया। क्या बैंक के पास गया? नहीं गया। क्या इक्विटी शेयर करें? नहीं किए। तो अगर किसी कंपनी टू कंपनी कोई पैसा हम लेन देन करें तो उसे हम बोलते हैं इंटर कॉर्पोरेट। ये तीन तरीके का होता है हमारा।
एक तीन महीने का हो सकता है, छह महीने का हो सकता है और ऑन डिमांड हो सकता है। अगर तीन महीने और छह महीने की बात करूँ, तीन महीने के लिए आप लोगे तो आपको ब्याज देना पड़ता है, रेट फिक्स है, नहीं तो रेट फ्लक्चुएट भी हो सकता है बारह परसेंट, इस पे पंद्रह परसेंट और इस पे दस परसेंट रेट है ये, ठीक है ना। आपका जो तीन महीने के लिए अलग अलग रेट है, जितने लंबे टाइम के लिए आप पैसा बैंक में एफडी करोगे उतना ज्यादा रेट मिलेगा। तो जरूरी नहीं है रिलायंस टाटा हो, मान लेते हैं एबीसी लिमिटेड और पीक्यूआर लिमिटेड। अब पीक्यूआर लिमिटेड को जरूरत है, उसने तीन महीने के लिए पैसे ले लिए, तो बताओ इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट किसके लिए माना जाएगा? पीक्यूआर लिमिटेड ने पैसा लिया है तो इसके लिए माना जाएगा, ठीक है ना। तो जब कंपनी टू कंपनी आपस में पैसे एक्सचेंज कर ले तो वो इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट होता है। अब मान लो रिलायंस, मान लो रिलायंस जो है वो किसी और से ले ले, जैसे आप हो, आपसे बोला भाई मेरे पैसे की जरूरत है, आप एक काम करो पचास हजार दे दो, और आपका एक नॉर्मल पार्टनरशिप फर्म है, आपसे ले लिया, तो वो इंटर कॉर्पोरेट डिपॉजिट में नहीं होगा, वो माना जाएगा पब्लिक डिपॉजिट के अंदर माना जाएगा। यानी दोनों का ही कंपनी होना जरूरी है, और दोनों जब आपस में डील करें तो उसे बोलते हैं in inter corporate deposit, corporate company से रिलेटेड।